आकर कब से शुरू हुई थे हिंदु धर्म की शुर्फात। कौन से सबसे ताकतवर भगवान है। दोस्तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इन ही सवालों के जवाब तो बनो रहे हैं वीडियो में आन तक। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजेगा। दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि आज दुनिया में अनेको धर्म मौजूद हैं और इन अलग अलग धर्मों को जन्म देने वाले भी कई अनीक लोग हैं अब भले ही दुनिया में कितने भी धर्म हूं लेकिना जिन धर्मों का सबसे ज़्यादा बोल बाला देखा जाता है वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, एसाई लेकिन अगर आप से पूछें कि दुनिया का सबसे पुराना धर्म आप किसे मानते हैं तो यकीनन आपके जहन में सर्फी की नाम आएगा वेल, जो लोग नहीं सोच पाएं जिनोंने नहीं पता किया उन्हें बता दे कि हम बात कर रहे हैं भारत के सबसे ज़्यादा माने जाने वाले धर्म हिंदो धर्म की और आपको जानकर वाकई हैरानी होगी लिकिन ये सच है कि आज दुनिया में लगबग 120 करोड लोग की संख्या ऐसी है जो सिर्फ हिंदो धर्म मानते हैं वह अगर हम बात करें भारत की तो भारत में हिंदो धर्म को लेकर लोग के बीच अलगे उत्सा देखने को मिलता है और यही वज़ा है कि जहां पूरी दुनिया भर में 120 करोड लोग हिंदो धर्म को मानते हैं वह अकले भारत में कुल जन संख्या के करीब 79% लोग हिंदो धर्म को मानते हैं यानि भारत जहां भारत में हिंदु धर्म को मानने वालों की संख्या करीबन 111 करोड के आसपास है वैसे माने भी क्यों ना हिंदुस्तान की ही तो जमीन वो जमीन है जहां हिंदु धर्म ने जन्म लिया और कई दीवी देवताओं ने यहीं पे जन्म लिया और इस हिंदुस्तान को अपनी पवित्र सूच से पवित्र किया था। उनकी सूच यही है जो आज भी हिंदुस्तान के हर दिल में बसती है। तबी तो भारत में कहा जाता है भगवान कणकण में बसते हैं। वैसे दोस्तो अगर आपने कभी हिंदु धर्म को करीब से नहीं जाना है और जानना चाहते हैं लेकिन पता नहीं चलता की कैसे जाने तो इसके लिए आपको हिंदु धर्म से जुड़ी कई कताबें कई गरंत मिल जाएंगे जिनमें हिंदु धर्म का वर्णन काफी अच्छे स किया गया है जैसे रामायन, महाभारत, वेद, औरान तमाम गरंत आपको देखने को मिल जाएंगे जिनमें हिंदु धर्म को काफी करीब से देखा जा सकता है वैसे अगर आप इन गरंतों को पढ़ चुके हैं तो आपने एक चीज जरूर गौर की होगी कि इन गरंतों में कह को हिंदो धर्म की शुरवात के बारे में नहीं बताया गया क्योंकि एक ऐसा धर्म है जिसकी शुरवात के बारे में आज तक किसी को पता ही नहीं है और यही वज़ाए कि हिंदो धर्म को दुनिया का सबसे पुराना धर्म कहा जाता है जिनमें समय समय पर कई लोग कई भग ब्रह्मा देवों की नगरी का एक इसा नाम है जिसने इस ब्रह्मान की रचना की खैर इनकी रचना यानी इनके चंप कतकी ब्रह्मा जी का। पत्ती चीर सागर में विराज़मान भगवान विश्णू की नाबी से निकले कमल के द्वारा होई थी। जब ब्रह्मा ने भगवान विश्णु से पूछा कि हे भगवान मुझे क्यों उत्पन न किया तब मुझे कर्तब मेरा बताईए भगवान विश्णु ने कहा तब विश्णु जी के आदेश के अनुसार ब्रह्मा जी तब मिलीन हो गए और सालों बाद उन्हें गरबोधक श प्रहिंदु धर्म में काफी प्रसद्ध है कहा जाता है कि इस दुनिया में जब तक पाप और अत्याचार बड़े हैं तब तब भगवान विश्णु ने अलग अलग रूप में इस दुनिया में जन्म लिया है और पापियों का विनाश किया है इनकी उत्पत्ति की बात कर बन गए ये स्रिष्टी के पालन करता नमबर तीन भगवान शिव बगवान शिव ने कई दानव को खत्म किया था जिनमें कामदेव अंदकासर तरपरासर संक चून जैसे दानव शावल थे और यही वज़ा है कि भगवान शिव को जादतर लोग अपने कुरूद की वज़ दान तक मांग लिए और उनका दुरुपी यूग भी क्या खेरा आये जानते हैं फूर्थ पावर्फुल गौड के बारे में जो कि देव नहीं बलकि देवी हैं नमबर फो देवी लक्षमी जेहां हम बात कर रहे हैं माता लक्षमी जी की जने लोग काफी पावित्र मानते ह हिंदूों का मुक तैवार माने जाने वाले दिपावली के तैवार पर माता लक्षमी जी हर हिंदू के घर में प्रवेश करती हैं उनने ये आशिरवात देती हैं कि उनके घर में सुख और सम्रुद्धी आए और धन की कमी कभी नहो नमबर पांच भगवान गणेश आज शुब काम करने से पहले हर हिंदू भगवान गणेश का नाम लेता है बता दें कि भगवान गणेश माता पारवती के पत्र हैं जिने माता पारवती द्वारा उत्पन किया गया था एक दिन माता पारवती सुनान करने चली गई लेकिन इसी दौरान शिव जी यहाँ है और अंदर जाने लगे लेकिन गणेश जी ने उन्हें अंदर नहीं जाने दिया जिसके बाद भगवान शिव ने गणेश के सर को काट दिया पर जब माता पारवती को इस बारे में पता चला तो वो शिव जी से नाराज हो गई जिसके बाद शिवजी ने भगवान गणीश के सर की जगा पर एक हाथी का सर जोड़ दिया और उन्हें पुनह जीवित कर दिया जब भी दुरगाजी का वर्णन हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि ये एक युद्धा देवी हुआ करती थी जो शेर पर सवार होकर अपनी आठ से दस बोजाओं में हतियार रखती थी बता दे कि महिसास और नामक एक दानब जिससे सभी देव परास्त हो गए थे उन्हें मारने के लिए दुरगाजी का जन्म हुआ और दुरगाजी ने उन्हें मारा नमबर साथ भगवान हनुमान भगवान हनुमान के बारे में तो क्या ही बताएं इन्हें तो आज दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है भगवान शुयराम के प्रत्विन का प्यार और रावन का बद्ध करके इनकी कहानी आज शाहिद ही इनसे कोई वाकप न हो यही वजह है कि आज देवों के बीच हनुमान जी काफी ताकतवर देव माने जाते हैं नमबर आठ भगवान कृष्ण भगवान कृष्ण के द्वारा कही गई बात आज भी दुनिया भर के लोगों को उत्साहित करती रहती है इन्होंने महाभारत में अर्जुन का जो साथ निभाया था उसे वाकई आज भी हर हिंदू याद करता है साथ ही पूरे महाभारत पर अर्जुन के सार्थी बनकर इन्होंने जिस तरह अर्जुन को गाइट किया वह एक सच्छा सार्थी ही कर सकता है अब बात करने जा रहें ग्यान की देवी सारस्वती की जिनके बिना ये संसार चलना मुम्किन ही नहीं इसी वज़ा से माता सरस्वती को सवी देवी देवताओं में काफी घ्यानी कला से भरपूर माना जाताथा इनसे पहले दुनिया में गानेश ये सूर ताल इनके बारे में कोई नहीं जानता था लेकिन फिर स्रिश्टीक में संगीत की शुर्वात होई बदादे की माता सरस्वती जी स्रिष्टी के रचईता ब्रह्मा जी की बेटी है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इनके पता जी अपनी बेटी की सुन्दर्ता पर मोहित हो है और यही वज़े है कि भगवान ब्रह्मा को आज तक पूजा नहीं जाता नमबर दस भगवान राम भगवान राम दोस्तों कहा जाता है कि आज हर कणकण में भगवान राम बसते हैं इनके आदर्ष्टा की कहानी आज हर हिंदु जानता है हिंदु धर्म के किसी भी ग्रंद को उठा कर देख लीजे जहां राम जी का अज़गराएगा तो उन्हें कादर्श भगवान के रूप में दिखा जाएगा कहा जाता है कि इन्होंने अपनी पत्नी यानि सीता के अलावा कभी किसी को नजरें उठा कर नहीं देखा आने वाले भगवान वैसे आप इन में से किस भगवान को मानते हैं कॉमेंट जरूर करें वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजेगा मिलते अंगली वीडियो में तब तक के लिए बाई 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 एंटे क्या दोस्तों को स्क्रीन पर दो और वीडियो दिखाई दे रही हैं जिससे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें